Capacity and effectiveness of screens. Hello friends, मैं हूँ आपका होस्ट और दोस्त Abhinav Jain. स्वागत करता हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल टू इंजीनियर्स पर, a channel for engineers by an engineer. जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को लाइक, सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन जरूर दबाएँ, जिससे आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन उनको मिलते रहे। तो टाइम वेस्ट करे बिना शुरू करते हैं आज का topic, capacity and effectiveness of screens. तो सबसे पहले बात करें स्क्रीनिंग क्या, क्या होती है। स्क्रीनिंग एक सेपरेशन टेक्निक है जिसमें हम डिफरेंट डिफरेंट साइज के सॉलिड पार्टिकल्स को साइज और शेप के आधार पर अलग-अलग फ्रैक्शंस में सेपरेट करते हैं। जो हमारी इंडस्ट्रियल स्क्रीन्स होती हैं वो वोवन वायर्स की, सिल्क की, या प्लास्टिक क्लॉथ, मेटल बार या मेटल प्लेट्स की बनी होती हैं। स्टैंडर्ड स्क्रीन्स का जो साइज होता है, मैश साइज, वो 4 इंच से 400 मैश के आसपास का होता है। स्क्रीनिंग प्रोसेस में क्या होता है, जो फाइन पार्टिकल्स होते हैं उनको हम जनरली स्क्रीन एनालिसिस के आधार पर उनको वर्गीकृत, अ, स्पेसिफाई करते हैं। स्क्रीन एनालिसिस हम टेस्टिंग सीव्स के माध्यम से करते हैं। इसके लिए हम generally Taylor standard series use करते हैं। ये जो स्क्रीन होती है वोवन वायर की बनी होती है, जिसकी ओपनिंग्स जो होती हैं वो स्क्वायर शेप की होती हैं। जो इसमें मैश और जो डायमेंशंस होती, मैश का साइज और जो डायमेंशंस होती हैं वो एक स्टैंडर्ड होती हैं। इन सीरीज एक सेट ऑफ स्टैंडर्ड स्क्रीन्स को हम एक स्टैक में लगाते हैं, जिसमें जो सबसे बड़ी स्क्रीन या जिसका मैश साइज जो ओपनिंग होती है वो सबसे ज्यादा होती है, वो सबसे ऊपर होती है, और फाइन मैश की जो सबसे, जिसकी ओपनिंग सबसे छोटी होती है वो सबसे नीचे होती है। इसके बाद स्क्रीन को शेक करते हैं डेफिनेट मैनर में, चाहे मैनुअली करें या मैकेनिकली करें, एक डेफिनेट पीरियड ऑफ टाइम के लिए। तो अलग-अलग स्क्रीन पर हमें अलग-अलग मटेरियल, अ, वेट फ्रैक्शंस मिल जाते हैं। डायग्राम में देख सकते हैं आप। फर्स्ट डायग्राम में हमने स्क्रीन से दिखाई है आपको। दूसरे मेथड में हम दिखा रहे हैं कि स्क्रीन्स अलग-अलग साइज के आधार पर एक में, अ, अरेंज्ड है, जिसमें टॉप से हम फीड को एंटर करा रहे हैं और इनको स्टैक में लगा। थर्ड डायग्राम में हम देख रहे हैं कि स्टैक में लगी हुई है, इसको हम मैनुअली या, अ, मैकेनिकली इनको शेक करेंगे। शेक करने से क्या होगा कि छन जाएँगी, या जैसे आटा छानते हैं, आटा छानने में, अ, जब हम हिलाते हैं इसको, अ, छलनी को हिलाते हैं तो आटा नीचे होता है और चोकर ऊपर होता है। तो यही प्रोसेस होती है कि स्क्रीन को जब हिलाएँगे तो जो छोटे पार्टिकल्स हैं वो स्क्रीन से पास होते रहेंगे और जो बड़े पार्टिकल्स हैं वो ऊपर रह जाएँगे। अब चलते हैं कैपेसिटी और Effectiveness क्या होती है बेसिकली।
एफिशिएंसी ऑफ सेपरेशन capacity के साथ साथ वो स्क्रीन की परफॉर्मेंस बताते हैं। वैसे तो ये दोनों एक अपोजिट फैक्टर्स हैं कि मैक्सिमम Effectiveness तब आएगी जब capacity कम होगी और capacity अगर बढ़ाएँगे तो एफिशिएंसी कम होगी, लेकिन एक्चुअल प्रैक्टिस में दोनों के बीच में एक बैलेंस बनाना जरूरी होता है। तो Effectiveness क्या होती है, पहले Effectiveness जान लेते हैं। Effectiveness of a screen या स्क्रीन एफिशिएंसी, वो एक्चुअल में स्क्रीन कितनी कारगर है अंडर साइज और ओवर साइज पार्टिकल को सेपरेट करने में, उसको दर्शाती है कि स्क्रीन अंडर साइज पार्टिकल्स और ओवर साइज पार्टिकल्स को कितने सक्सेसफुली सेपरेट कर पा रही है, वो स्क्रीन की Effectiveness बताती है हमें। अगर परफेक्टली फंक्शन स्क्रीन है, परफेक्ट स्क्रीन है, तो क्या होगा, जो हमारे ओवरसाइज मटेरियल है वो सारा ओवरफ्लो में होगा और जो अंडरसाइज मटेरियल है वो अंडरफ्लो में होना चाहिए। स्क्रीन Effectiveness ओवरसाइज मटेरियल के आधार पर हम डिफाइन करते हैं कि ratio of amount of oversize part material that is actually present in overflow, यानी कि ओवरसाइज जो मटेरियल है वो ओवरफ्लो में कितना है, divide by oversize material in the feed. तो ये किसी स्क्रीन की Effectiveness होती है कि ओवरसाइज मटेरियल ओवरफ्लो में कितना है divide by oversize material feed में कितना है। चलिए देखते हैं, हम लगाते हैं मटेरियल बैलेंस लगाते हैं। एफ, डी और बी वो फ्लो रेट है फीड के, ओवरफ्लो के और अंडरफ्लो के। एफ फीड का फ्लो रेट, डी ओवरफ्लो का फीड रेट, फ्लो रेट और बी अंडरफ्लो का फ्लो रेट। हम मटेरियल ए का मान रहे हैं कि वो ओवरसाइज पार्टिकल है, उसका जो ओवरफ्लो में फ्रैक्शन है वो हम माना हमने एक्सएफ है फीड में, एक्सडी उसका ओवरफ्लो में है और एक्सबी अंडरफ्लो में है। दूसरा मटेरियल जो है हमारा अंडरफ्लो, जो हमारा अंडर साइज है उसका माना कि फीड में वन माइनस एक्सएफ है, ओवरफ्लो में वन माइनस एक्स डी है, क्योंकि वेट फ्रैक्शन तो दोनों का मिला के बनाना चाहिए। अगर एक का एक्सएफ है तो दूसरे का ऑब्वियसली वन माइनस एक्सएफ हो जाएगा। अगर एक का एक्सडी है ओवरफ्लो, ओवरफ्लो में तो दूसरे का one minus x D overflow में हो जाएगा। और अगर एक का एक्स बी है अंडरफ्लो में तो दूसरे का obviously one minus x B हो जाएगा अंडरफ्लो में।
तो टोटल फ़ीड क्या होगा? तो टोटल फ़ीड का हम अब लगाते हैं मटेरियल बैलेंस लगाते हैं तो पहले लगाते हैं टोटल बैलेंस। टोटल बैलेंस में क्या होगा? फ़ीड जो हमने दी, वो पूरी फ़ीड दो पार्ट में जाएगी, एक ओवर साइज़ में और एक अंडर साइज़ में या ओवरफ्लो अंडरफ्लो में। तो total feed F is equal to D plus B यानी कि अंडरफ्लो प्लस ओवरफ्लो इसके बाद आता है कंपोनेंट बैलेंस कंपोनेंट बैलेंस में हम डिफरेंट स्ट्रीम को उनके मोल फ्रैक्शन से, यहाँ पे हमने वेट फ्रैक्शन हमने लिए हैं मास फ्रैक्शन लिए हैं तो उनसे मल्टीप्लाई कर देंगे। तो F into X F is equal to D into X D plus B into X B यानी कि पर्टिकुलर स्ट्रीम को उनके हमने मास फ्रैक्शन से मल्टीप्लाई कर दिया। अब हमने लिखा elimination of B from these equation अब तो क्या करेंगे हम? जो F equal to D plus B था, उस इक्वेशन से मैं बी की वैल्यू निकालूँगा एफ़ माइनस डी आप अपने साथ एक कॉपी पेन ले लीजिए और साथ साथ करके चलिए तो जल्दी समझ में आएगा। मैंने क्या किया? बी की वैल्यू निकाली एफ़ माइनस डी और इस बी की वैल्यू को सेकंड इक्वेशन में मैंने पुट कर दिया। और वहाँ से डी बाय एफ़ को अलग करके हमने वैल्यू निकाल ली, जो हमारी आएगी X F minus X B divide by X D minus X B इसी तरह से मैंने डी की पुट कर दिया एफ़ माइनस बी और वहाँ से बी अपॉन एफ़ की वैल्यू निकाल ली, जो X D minus X F X D divide by X D minus X B यानी कि एक बार हमने बी को एलिमिनेट करा डी बाय एफ़ वैल्यू निकाली, और दूसरे हमने बार डी को एलिमिनेट करके बी बाय एफ़ वैल्यू निकाली। तो जो स्क्रीन Effectiveness की जो हमने अभी डेफिनेशन पढ़ी थी, वो क्या बताया था हमने कि ओवरसाइज मटेरियल जो है हमारा वो फ़ीड में कितना है ओ सॉरी ओवरफ्लो में कितना है डिवाइड बाय फ़ीड में कितना है। तो इसको हम D X D divide by F X F के से दिखाते हैं। डी एक्स डी क्या है? ओवरसाइज मटेरियल ओवरफ्लो में कितना है और F X F oversize material हमारा फ़ीड में कितना है। उसका रेशियो Effectiveness होता है on the basis of oversize particle तो ई ए होएगा हमारा E A is D X D divide by F X F और ई ए क्या है हमारी? Screen effectiveness based on the oversize particles ऐसे ही अगर हम अंडर साइज़ पार्टिकल्स के आधार पर स्क्रीन Effectiveness दिखाएँगे तो वो क्या होगा? हमारा बी कितना है हमारा डिवाइड बाय हमारा वो फ़ीड में कितना है। तो बी हमारा तो E B is the effectiveness based on undersize material वो क्या हुआ? B into one minus X B divide by F into one minus X F जो ओवरऑल एफिशिएंसी होती है स्क्रीन की, वो होती है E A into E B E A into E B जब हम इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, जो हमारे पीछे इक्वेशन आई थी ई ए की D X D upon F X F और ई बी की B upon F into one minus X B into one minus X F तो हम क्या करेंगे? इनको मल्टीप्लाई करेंगे टोटल Effectiveness निकालने के लिए। साथ साथ जो हमने डी बाय एफ़ की वैल्यू पीछे निकाली है D by F value X F minus X B upon X D minus X B और बी बाय एफ़ की वैल्यू जो हमने निकाली है, उसको भी यहाँ पे हम पुट करेंगे और सॉल्व करेंगे तो हमारी Effectiveness की वैल्यू आएगी E equals to E into B B जो हमने एक्सप्रेशन लिखा X F minus X B X D minus X F X D one minus X B divide by X D minus X B का square one minus X F into X F तो ये हमारी ओवरऑल Effectiveness होती है स्क्रीन की। ठीक है? Effectiveness total effectiveness is multiplication of effectiveness based on oversized particles into effectiveness based on undersized materials, EA into EB. इसके बाद बात करते हैं हम capacity स्क्रीन की capacity क्या होती है? स्क्रीन की capacity होती है mass per unit time divide by mesh size यानी कि हम एक्चुअल में पर यूनिट एरिया स्क्रीन को कितना मास पर यूनिट टाइम फ़ीड करा रहे हैं, वो होती है capacity स्क्रीन की, कि यूनिट एरिया स्क्रीन पर पर यूनिट टाइम हम कितना फ़ीड करा रहे हैं that is capacity इसको हम फ़ीड रेट के वेरी करके कंट्रोल कर सकते हैं। एक्चुअल प्रैक्टिस में जब लार्ज और स्मॉल पार्टिकल्स होते हैं तो क्या होता है, जो बड़े पार्टिकल्स होते हैं, वो स्क्रीन के सरफेस पे जमा हो जाने शुरू हो जाते हैं। तो इससे क्या होता है, जो छोटे पार्टिकल्स होते हैं, वो स्क्रीन सरफेस तक नहीं पहुँच पाते और वो ऊपर ही रह जाते हैं। अंडर साइज़ होने के बाद भी वो ऊपर ही रह जाते हैं, जिससे क्या होता है, स्क्रीन की capacity कम होती है। क्यों? क्योंकि आपके पार्टिकल्स तो ऊपर ही रह गए, अंडर साइज़ में ही रह गए, जिनको नीचे जाना था तो आपकी स्क्रीन ऑलरेडी भरी भरी है, तो आप और फ़ीड दे नहीं पाओगे जब स्क्रीन आपकी भरी रहेगी तो। तो इससे क्या होता है, आपकी जो capacity है वो कम हो जाती है। इसके बाद है ब्लाइंडिंग और क्लॉगिंग ऑफ़ स्क्रीन। ये फिनोमिना तब होता है जब पार्टिकल्स का साइज़ मैश साइज़ के लगभग बराबर हो। जो मैश की ओपनिंग है हमारी, उसका जो साइज़ है और अगर पार्टिकल्स का साइज़ है तो तब ये ब्लाइंडिंग की प्रॉब्लम आती है। जब हम स्क्रीन एनालिसिस करते हैं तो तीन चीज़ें हो सकती हैं।
ज़्यादा तो अगर पार्टिकल बड़े हैं तो वो स्क्रीन के ऊपर रह जाएँगे। अगर पार्टिकल ज़्यादा छोटे हैं तो वो स्क्रीन से पास हो जाएँगे। और अगर पार्टिकल की डायमेंशन लगभग स्क्रीन के साइज़ के बराबर है तो क्या होगा? वो पार्टिकल्स स्क्रीन में फंस जाएँगे। और ये जो फंसने की जो प्रोसेस होती है, इसे ही ब्लाइंडिंग कहते हैं या क्लॉगिंग कहते हैं। तो इसमें क्या होता है कि अगर पार्टिकल स्क्रीन में फंस गए तो वो स्क्रीन के जो छेद हैं उनमें बंद कर देंगे, जिससे स्क्रीन की कैपेसिटी और Effectiveness दोनों ही कम हो जाएँगी। तो ये ब्लाइंडिंग और क्लॉगिंग को अवॉइड करना ज़रूरी होता है। दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको Effectiveness और capacity के बारे में समझ में आया होगा। फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि आपके आपके डाउट्स को क्लियर कर सकूँ। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें और साथ ही मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you.